Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Meti. इस वीडियो में हम एपिसोड 14 करेंगे एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया के प्रीलिम्स क्रैश कोर्स का। आ, वैदिक एज हमने कंप्लीट कर ली है, महाजनपद पीरियड हम पढ़ने जा रहे हैं जो छह सौ से बीस, छह सौ बीसी से तीन सौ पच्चीस बीसी तक रहा। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे सभी NCERT सब्जेक्ट्स के टेस्ट सीरीज फॉर्मेट में कोर्सेज आते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं और दिए गए नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं। महाजनपदास 600 बीसी से 300 बीसी तक अप्रॉक्स डेटा ही है, ठीक है, इधर उधर हो सकती है, वेरिएशन हो सकते हैं। ये आपके सामने महाजनपदास हैं, टेरिटरीज हैं, ठीक है, आपके सामने दिख रहा होगा आपको। ये इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे, इनकी कैपिटल भी देखेंगे। काशी, कौशल, वत्स, छेदी, अवंती, मत्स्य, शौरसेना, कुरु, हम्म, इन सब की अपन देखेंगे अच्छे से। देखिए ये 16 महाजनपद आपके सामने मौजूद है, 13 बाकी के 3 यहाँ पे, ठीक है। और इन सबको मैंने मैप में ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको, तो इन सब की लोकेशंस आपको याद रहनी चाहिए, साथ के साथ इनकी कैपिटल भी आपको याद रहनी चाहिए। मैं आपको और क्लियर कर देता हूँ याद कैसे करना है। जैसे अंगा है तो अंगा का याद रखिए चंपा। मगध, मगध में जब आप पढ़ेंगे तो मगध की हिस्ट्री थोड़ी ज़्यादा बड़ी है। कैसे? क्योंकि इसकी कैपिटल पहले राजगीर थी, जो बिंबिसारा हर्यंका डायनास्टी हम पढ़ेंगे अभी, उसने जो है राजगीर अपनी कैपिटल बनाई थी मगध में। फिर हर्यंका डायनास्टी का ही बिंबिसारा के बाद आया था अजातशत्रु, उसके बाद आया था उदयन, तो उदयन ने ही पाटलिपुत्र को कैपिटल बना ली थी। फिर सुशुंगा डायनास्टी ने वैशाली बना ली, और जो कालाशोक आया था उसने पाटलिपुत्र को अपनी जो है कैपिटल बना ली। ऐसे मगध की 4 कैपिटल रही थी। वज-, वज्जी की ये 3 कैपिटल रही थी, मल्ला की कुशीनरा बावा, काशी की वाराणसी। तो देखने में आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा स्टार्टिंग में, लेकिन बार बार पढ़ेंगे आप इन चीज़ों को, बार बार कैपिटल पढ़ेंगे, मैप में नज़र डालेंगे तो आपको चीज़ें आसान लगने लगेंगी। देख सकते हैं आप ये 16 महाजनपदाज हैं। अब देखिए 16 महाजनपदाज हैं, ये हमें कहाँ से पता चला कि 16 महाजनपदाज ही थे? ये लिटरेचर में पता चला हमको उस टाइम के। बुद्धिस्ट लिटरेचर थी अंगुत्तर निकाया, जैन लिटरेचर भगवती सुत्ता, ये बताते हैं कि 16 महाजनपदाज जो हैं उस टाइम पे मौजूद थी। अच्छा, मोनार्चियल स्टेट्स कुछ थे मोनार्चियल, कुछ थे नॉन मोनार्चियल। मोनार्चियल में क्या था कि कुछ ही लोग थे वो राज करते थे पूरे स्टेट पे। नॉन मोनार्चियल यानी असेंबली होती थी एक तरीके से, रिपब्लिक होता था, यानी छोटे छोटे किंग्स भी होते थे, राजा के नीचे राजा भी होते थे, असेंबलीज होती थी, राजा उनके बिना कुछ भी नहीं कर सकता था, आर्बिट्ररी पावर का तो कुछ नाम ही नहीं था, समझ रहे हैं ना। तो मोनार्चियल स्टेट्स अंगद, अंगा, मगध, काशी, कौशल, वत्स, छेदी, शौरसेना, मत्स्य, अवंती, गंधारा, नॉन मोनार्चियल आपके सामने मौजूद है। इन सबको आप बार बार पढ़ेंगे तो ये, ये भी याद हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं हर्यंका डायनास्टी की। हर्यंका डायनास्टी, हर्यंका डायनास्टी में सबसे पहले आप देखेंगे बिंबिसारा आए। बिंबिसारा को श्रोणिका भी कहते हैं। 544 बीसी से 412 बीसी ये फाउंडर थे हर्यंका डायनास्टी के, ठीक है। फाउंडर कौन थे? बिंबिसारा। मगध इनके टाइम ही प्रोमिनेंस में आया, गौतम बुद्ध के कंटेम्प्रेरी थे ये। इस पर प्रश्न आ चुका है ऑलरेडी यूपीएससी में कि गौतम बुद्ध के कंटेम्प्रेरी कौन थे इनमें से, और मैं बिंबिसारा एक ऑप्शन थे, तो ध्यान रखिएगा बिंबिसारा जो है वो गौतम बुद्ध के टाइम पे थे। अच्छा, कोसला लिच्छावी की प्रिंसेस से इन्होंने शादी की, अंगा को इन्होंने कॉन्क्वायर किया, और ये ध्यान रखिएगा कि इनका एक फिजिशियन था जीवाका नाम का, जो इन्होंने उज्जैन दूसरे महाजनपदा में भेजा था। वहां का जो किंग का प्रद्योता नाम के जो किंग थे उनको जॉन्डिस हो गया था, ये याद रखिएगा। अच्छा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि कोसला, लिच्छावी और मद्रा की प्रिंसेस से भी इन्होंने शादी की थी। मद्रा यहाँ पे मैंने लिखा नहीं, लेकिन पीडीएफ आपको जब प्रोवाइड कर दी जाएगी तो मैं इसमें एडिट करके भेज दूंगा। तो मद्रा यहाँ पे मैं लिखना भूल गया, तो मद्रा याद रखिएगा, कोसला, लिच्छावी और मद्रा की प्रिंसेस से इन्होंने शादी की, क्योंकि ताकि इनकी एक्सपेंशन हो जाए, इनकी पावर और राज्यों में भी बढ़ती चली जाए। देखो, वार का एक अपना लिमिटेशन होती है, युद्ध करके आप कहाँ तक लड़ लोगे, और जीत भी गए तो आपका कितना नुकसान होगा, आपके सैनिक मरेंगे, आपके ट्रेजरी का नुकसान होगा, आपके खुद के लोगों का नुकसान होगा, आपका भी नुकसान हो सकता है। तो इसके लिए मैं डिप्लोमेसी चलते थे उस टाइम पे। कैसी मैरिड डिप्लोमेसी, शादी कर लो उस राज्य की प्रिंसेस से, वो राज्य एक तरीके से तुम्हारा हो गया, क्योंकि तुमने उसके साथ मैट्रिमोनियल रिलेशन बना लिए, तो तुमसे कभी लड़ेगा तो नहीं वो, ये बात तो पक्की है। और ज़्यादा तुम पावरफुल निकले तो तुम्हारे कंट्रोल में भी आ जाएगा। अंगा को इन्होंने कॉन्क्वायर किया, ठीक है, तो अंगा को तो इन्होंने कॉन्क्वायर करना ही पड़ा, हम्म, इनमें कोई मैट्रिमोनियल रिलेशन ही नहीं बना पाए। सेनिया इनको कहते थे, बिंबिसारा को सेनिया कहते थे। और प्रश्न अगर ये आ जाए कि who was the first की Indian king who had a regular and standing army, तो उसका जवाब होगा बिंबिसारा। सेनिया किसे कहते थे? बिंबिसारा को। फाउंडर कौन था हर्यंका डायनेस्टी का? बिंबिसारा, ठीक है। राजगृह की सिटी किसने बनाई? बिंबिसारा ने, मैं आपको बता चुका हूं। ये देखिए, ये मैं आपको बताया था अभी, मगध, मगध दिख रहा है यहाँ पे, देखिए राजगृह बिंबिसारा, है ना। और मैंने यही आपको बताया अभी कि he build the city of new Rajgriha, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, फाउंडर थे गौतम बुद्ध के कंटेम्प्रेरी थे, कोसला लिच्छावी की प्रिंस और मद्रा की प्रिंसेस से शादी की थी। अंगा को कॉन्क्वायर करना पड़ा, फिजिशियन जीवा का थे जो उज्जैन में प्रद्योता राजा को भेजा ताकि जॉन्डिस से वो सुधार सके। सेनिया कहते थे इनको, और पहले इंडियन किंग थे जिनके पास रेगुलर स्टैंडिंग आर्मी थी। न्यू राजगृह इन्होंने बनाया। अजातशत्रु को क्या कहते थे? कुनिका। अजातशत्रु आए थे बिंबिसारा के बाद, बेटे थे अजातशत्रु बिंबिसारा के। कहा गया था कि इन्होंने अपने जो है वो पापा को मार दिया था, तब जाके अपने थ्रोन पे आए थे। खैर ये हमारे लिए काम का नहीं है, हमारे लिए काम का है कि इन्होंने किया क्या। इन्होंने बहुत एग्रेसिव पॉलिसी अपनाई। इन्होंने क्या किया कि देखो ऐसा है कि जो कौशल था, जो कौशला जो राज्य था, उसकी प्रिंसेस शादी किसने की? अजातशत्रु के पापा ने, बिंबिसारा ने। और उन्हीं के राज्य में वहां लड़ाई करके इन्होंने, इनके बेटे ने, अजातशत्रु ने सारे रिश्ते तोड़ दिए अपने पापा के। जो मैट्रिमोनियल रिलेशन थे वो सारे तोड़ दिए, ठीक है। तो आप देखोगे कहीं ना कहीं एग्रेसिव पॉलिसी इन्होंने अपनाई, काशी पे कंट्रोल पूरा कर लिया और कोसला पे इन्होंने कंट्रोल कर लिया, वाजी को इनको कंक्वायर करना पड़ा, ठीक है। तो आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि बिंबिसारा के अंडर कोसला, लिच्छावी, मद्रा और अंगा आया। हम्म, अजातशत्रु के अंदर काशी, कौशल और वाजी आया, ठीक है। अच्छा, इनके मिनिस्टर्स बहुत फेमस थे उस टाइम पे अजातशत्रु के, उनका नाम था सुनिधा और वत्सकर। कहा जाता है कि वज्जी और मतलब कई वार में बिना हथियार के ये लोग अजातशत्रु को जीतने में मदद करते थे। कैसे? ये लोग वहाँ के लोगों में ही जहर जहर फैला देते थे, भड़का देते लोगों को राजा के खिलाफ। तो ये डिप्लोमेटिक मिनिस्टर्स एक तरीके से अजातशत्रु के काफ़ी फायदेमंद थे उस टाइम पे। हालांकि हथियारों में अजातशत्रु पीछे नहीं था, हथियारों में इसके बाद दो फेमस हथियार थे, वीपन थे, वार वीपन, रत्नमूसड़ और महाशिला कंटका। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है कि रत्नमूसड़ और महाशिला कंटका एंशिएंट हिस्ट्री में किस चीज़ के थे, महल थे, फोर्ट थे, क्या था, वीपन थे, मिनिस्टर्स थे कि कोई रेवेन्यू ऑफिसर्स थे, कौन था? तो ध्यान रखिएगा कि ये वीपन्स थे। अच्छा, राजगृह का किला इसने बनाया था, ध्यान रखिएगा, राजगृह सिटी किसने बनाई? बिंबिसारा ने। उसमें किला किसने बनाया? अजातशत्रु ने। जल्द दुर्ग बनाया इसने गंगा किनारे, ठीक है, याद रखिएगा। उदयन, उदयन तो इसलिए फेमस है, देखो अजातशत्रु के बाद कौन आया? उदयन। उदयन 460 बीसी से 440 बीसी। बिंबिसारा आया, अजातशत्रु आया, फिर उदयन आया। उदयन का फेमस इसलिए क्योंकि इन्होंने पाटलिपुत्र बनाया, गंगा और सोन के बिल्कुल जहां पे कॉन्फ्लुएंस होता है वहां पे, ठीक है। और राजगृह से पाटलिपुत्र ये अपने कैपिटल को ले गए, जो मैं आपको ऑलरेडी इसमें बता चुका हूं। ये देखिए, राजगृह बिंबिसारा ने और पाटलिपुत्र उदयन ने। अब शिशुंगा डायनेस्टी जब हम पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि शिशुंगा डायनेस्टी में भी किस तरीके से काफ़ी कुछ चेंजेस आए और कहाँ कहाँ जो है कैपिटल लेके गई। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद, गॉड ब्लेस you all.